Hello everyone, welcome to my channel. अगर आप न्यू हो इस चैनल पे तो आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लें चैनल को और हिट द बेल आइकॉन, जिससे आपको जो आगे की नोटिफिकेशन आने वाली हैं वो सारी आपको मिल जाए टाइम टू टाइम। ओके, आपको सबसे पहले मिल जाए, जल्दी मिल जाए, ऑथेंटिक आपको एक बोल सकते हैं इंफॉर्मेशन मिल जाए, है ना। तो आज मैं आपके लेके आई हूँ, एक बच्चे ने मुझे किया था, नहीं एक बच्चे ने मतलब दो तीन बच्चे थे उन्होंने किया था, मैम PCB साथ में कराई है हमारी, मतलब Physics Chemistry Bio for preparation के लिए साथ में हमारी कराई है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं, चलो बच्चा बोल रहा है तो हम कर लेते हैं ये सारी चीज़। तो इसमें मैंने आपके तीनों सब्जेक्ट इंक्लूड किए हैं, Physics Chemistry Bio. उसके आपके फिफ्टीन फिफ्टीन Questions होंगे ईच सब्जेक्ट के। I think आपके फोर्टी फाइव Questions हैं जो आपके हैं इसमें, फोर्टी फाइव Questions होंगे आपके इस लेक्चर में। तो मैं जल्द से जल्द आपको कराने की कोशिश करूँगी। क्यों? क्योंकि आप फोर्टी फाइव Questions कर रहे हो तो ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए उन Questions में। तो मैं आपको बस रीड करती जाऊँगी Question को और then आपको आंसर बताती जाऊँगी, ठीक है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वायरी हो, जैसे Question से रिलेटेड या फिर किसी और से चीज़ से रिलेटेड, तो आप कमेंट में मुझे कमेंट कर देना, मैं उसे रीड करती हूँ कमेंट्स को, आपकी सारी कमेंट को, और आपको एज सून एज पॉसिबल आपको आंसर देने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। चलिए, तो फर्स्ट Question है आपका, जल्दी से देर नहीं करते हम, जल्दी से हम Question को आगे बढ़ा ले रहे हैं। फर्स्ट Question है आपका, इन विच मीडियम, इनमें से कौन से मीडियम में velocity of sound is maximum. इनमें से चार ऑप्शन दे रखे हैं, मेटल, एयर, वाटर, पॉलीमर। तो इन चारों मीडियम में से किसमें वेलोसिटी का जो साउंड होता है वो मैक्सिमम होता है? तो आपको पता है आपका जो वेलोसिटी का साउंड होता है वो मैक्सिमम होता है मेटल्स में, ठीक है। इसका रेशियो मैं आपको बता दे रही हूँ, रेशियो क्या होता है देखिए, सबसे कम किस में होता है? वैक्यूम में, वैक्यूम, देन उसके बाद में गैसेस में, then liquid, liquid, then solid. Solid में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, सॉलिड, ठीक है। तो इनमें सबसे ज़्यादा वेलोसिटी का साउंड मिलता है आपको। तो मेटल्स में ऑब्वियसली बात है आपका जो मैक्सिमम का साउंड हो, वेलोसिटी का जो साउंड होगा वो सबसे ज़्यादा मिलेगा। चलिए नेक्स्ट Question देखिए। नेक्स्ट Question है आपका, decibel is use to measure the intensity of. तो इसमें से पूछ रहा है आपसे जो डेसिबल होता है वो किसकी इंटेंसिटी नापने के लिए डेसिबल का यूज़ करते हैं हम, ठीक है। ये एक यूनिट है, डेसिबल क्या है बेटा, एक यूनिट है, ये एक यूनिट है, ओके। जैसे आपने डी बी लिखा हुआ देखा होगा, तो फिफ्टी डी बी से अब अब जो वॉइस होती है वो नॉइज़ पॉल्यूशन में इंक्लूड करते हैं हम, fifty D B to eighty D B, अगर ज़्यादा उसके बीच में आ रही है नॉइज़ तो वो क्या है आपकी नॉइज़ पॉल्यूशन में इंक्लूड की जाती है वो वाली वॉइस। तो ये डेसिबल किस में यूज़ किया जाता है? साउंड में, ऑब्वियसली बात है कि मैम साउंड में, ठीक है। इसका Question ये हो गया आपका। अब देखिए नेक्स्ट Question है आपका, थर्ड बोल रहे हैं the charge of the of an electron. जो चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पर वो कितना होता है? तो आपको पता है जो चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन पर वो कितना होता है कि मैम होता है one point six into ten to the power minus का नाइनटीन, वो भी माइनस का होता है, और अगर प्लस का होता है तो वो प्रोटॉन का होता है, ठीक है। ये तो पता होगा आपको, यस मैम पता है हमें। तो इसमें से आपको ऑप्शन देखना है, ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें से, ओके। देखिए नेक्स्ट Question फोर्थ बोल रहे हैं, what is a valley जो आपकी होती है lowest portion of sound wave called. तो जो लोएस्ट पोर्शन होता है साउंड वेव का, वेव्स आपने देखा होगा, ये आपकी वेव्स होती थी ऐसे यूँ, ठीक है। तो उसमें क्रस्ट होता था, थ्रो थ्रो होता था, लोएस्ट होता है, हाईएस्ट होता था, तो ये सब कुछ इसमें होते थे। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसका जो लोएस्ट पोर्शन होता है वो क्या होता है, ट्रफ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ आपसे बोल रहे हैं the ozone layer protect us from. जो ओजोन लेयर होती है वो हमें किससे प्रोटेक्ट करती है, तो आपको एज यूजुअल सभी को पता है, I hope सभी लोगों को पता होगा, नहीं पता तो मैं बता दूंगी आप लोगों को। ओजोन लेयर कौन सी आपकी एटमॉस्फेयर लेयर होती है, किसमें होती है, स्ट्रेटोस्फीयर लेयर में आपकी ओजोन लेयर पाई जाती है, जो हमें हार्मफुल रेज से प्रोटेक्ट करती है। तो जो हार्मफुल रेज होती हैं वो कौन सी होती हैं, वो यूवी रेज होती हैं, मीन्स अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स आपका, on increasing the temperature of solids the kinetic energy of the particles क्या होगा। तो जब हम इंक्रीज करते हैं टेम्परेचर को सॉलिड्स के, तो उसकी काइनेटिक पार्टिकल जो काइनेटिक एनर्जी में जो उसके पार्टिकल होते हैं उसमें चेंजमेंट आता है। तो क्या होता है, इंक्रीज होता है, कांस्टेंट रहता है, फर्स्ट इंक्रीज होता है, then decrease होता है, या फिर आपका डिक्रीज होता है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज होता है। ओके, जब हम किसी भी सॉलिड के पार्टिकल्स को आपको पता है, जैसे लोहे को हम गर्म करेंगे तो जब उनकी काइनेटिक एनर्जी क्या आएगी, बढ़ेगी, तो मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर होते जाएंगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, ठीक है। अब देखो सेवन क्वेश्चन है, the फॉरविन गैप, एक फॉरविन गैप होता है किसके बीच में, कंडक्शन बैंड और बैलेंस बैंड के बीच में, किसमें, इंसुलेटर में, इंसुलेटर में कंडक्शन और, और बैलेंस बॉन्ड के बीच में बैंड, बैंड में एक फॉरविन गैप होता है। तो उस गैप को क्या बोलते हैं हम, इस वो गैप कैसा होता है, smaller when compare to semiconductors, equal when compare to conductors, larger when compare to conductors, या फिर नन ऑफ these. तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा हो जाएगा larger when compare to conductor, C option आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एट बोल रहे हैं, which particles do not have effect on electric and magnetic field. इनमें से कौन सा पार्टिकल है जो कोई भी इफेक्ट नहीं दिखाता इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में, तो ये कौन सा है, आपके गामा पार्टिकल्स होते हैं। ओके, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन बोल रहे हैं, what are the three main lubricant used in moving particle of. इनमें से थ्री मेन लुब्रिकेंट आपको बताने हैं जो पार्टिकल में मशीन के मूवमेंट में पार्ट कर पार्ट लेते हैं, तो वो आपके होते हैं बेटा ऑयल, ग्रीस और ग्रेफाइट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेंथ आपका, the process of attempting to obtain sensitive information such as user names and passwords often for malicious reasons by portraying as a trustworthy company in an electronic communication is called. तो इसको क्या बोलते हैं बेटा हम, इसको बोलते हैं हम फिशिंग, ठीक है, इसको ये बोलते हैं, याद रखना है आपको। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, रेक्टिफायर कन्वर्टर, तो ये आपका ऑफ, आपका जो क्वेश्चन है बेटा ये अभी रिसेंटली आया है 2023 में, ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि रेक्टिफायर कन्वर्ट किस में करता है रेक्टिफायर, तो रेक्टिफायर किस में कन्वर्ट करता है, alternative current to direct current में, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है रेक्टिफायर। और जो इन्वर्टर होता है बेटा, आपका जो इन्वर्टर होता है वो डायरेक्ट करंट को इसी में कनेक्ट करता है, ठीक है। तो आपका इलेवन का क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है।
आगे समझ में? जो इन्वर्टर होता है वो अलग करता है, वो डायरेक्ट करंट को एसी में चेंज करता है अल्टरनेटिव करंट में, और ये करता है अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में। ओके ना? अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व। ट्वेल्व बोल रहे हैं आपसे, आप देख सकते हो a rectifier is a device that converts an oscillating two directional alternative current into a single direction direct current. Okay, चलिए हम चल लेते हैं अपने टॉपिक पे। ओके, जो आपका, अम, इन्वर्टर होता है वो क्या करता है, वो करता है आपका डायरेक्ट टू एसी। ठीक है, अब आपको ट्वेल्थ क्वेश्चन बोल रहा है आपसे, the sun and a star glows करते हैं। आपको पता है सन और जो स्टार्स होते हैं वो क्या करते हैं, ग्लो करते हैं। तो बेटा इनके बीच में ऐसी क्या चीज़ प्रेजेंट होती है जिससे ये ग्लो करते हैं, सन और स्टार्स। ठीक है, तो उनमें क्या प्रेजेंट होता है, उसमें प्रेजेंट होता है उनमें बेटा प्लाज्मा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन है आपका, what did Archimedes determine after discovering the Archimedes principle. ठीक है, थोड़ा सा मेरी टंग ट्विस्ट हो जाती है इसलिए ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री बोल रही हूँ, थर्टीन है। तो इसमें आपसे बोल रहे हैं कि इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो आपका ऑप्शन हो जाएगा, इसका ऑप्शन है आपका A, purity of gold in the king crown. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fourteen, the process of taking food into the body is called. जब हम खाना खाते हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? ठीक है, उस प्रोसेस को बोलते हैं, सभी को पता होगा ये तो इंजेशन। ठीक है, एक होता है इगेशन, इगेशन होता है मतलब बाहर निकालना खाने को, जैसे हम पॉटी के थ्रू निकालते हैं, फीक, फीकल मैटर स्टोलन होता है उसको हम बाहर निकालते हैं तो उसे ईसेजन बोलते हैं, इंजेशन। ठीक है, इसे बोलते हैं इंजेशन, मतलब खा रहे हैं हम खाने को। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन, लास्ट है ये Physics का। देखिए, repeated of sound produced by reflecting of sound wave is called. जो रिपीटेड साउंड प्रोड्यूस करते हैं, reflecting of sound waves is called, तो इसको क्या बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं हम इको। ओके, इसको इको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका Chemistry का है, Chemistry का क्वेश्चन पेपर है। तो क्वेश्चन इसमें भी फिफ्टीन क्वेश्चन हैं आपके। देखिए first question, what is the common characteristic of the element of the same group in a periodic table. इनमें से आपको बताना है कि कॉमन करेक्टर बताने हैं जो सेम ग्रुप में पाए जाते हैं एलिमेंट के, जो सेम ग्रुप में एलिमेंट पाए जा रहे हैं उनके कॉमन करेक्टर बताने हैं। ठीक है, तो आपको बताना है, बताइए कौन सा हो सकता है आपके हिसाब से। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो क्या हो जाएगा आपका, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, electrons in outer most shell. ठीक है, ये आपके सेम होते हैं। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन है आपका, what happen when one S and one P orbital is hybridised. अब आपको क्या होता है जब आपका वन एस और पी ऑर्बिटल हाइब्रिडाइज्ड होते हैं, तो होता है कि आपके we get two orbital at one eighty degree. ठीक है, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थ्री बोल रहे हैं एटॉमिक बॉम्ब, बॉम्ब की बात कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, is based on which principle. जो एटॉमिक बॉम्ब है वो किस प्रिंसिपल बेस्ड है, तो ये आपको बताना है। तो ये तो सभी को पता होगा एज यूजुअल। तो जो एटॉमिक बॉम्ब होता है इसमें क्या होता है, फिजन होता है, फ्यूजन नहीं होता। फ्यूजन का मतलब और फिजन का मतलब समझ लो आप अच्छे से। जैसे एक, आ, एक गेंद है, उसको हमने क्या किया, आ, तोड़ दिया तो ये फिजन हो गया। फ्यूज़न होता है दो गेंद ली हमने, एक उसकी बॉल बना दी, तो वो हो गया आपका फ्यूज़न, ठीक है। जैसे फ्यूज़न किसमें होता है, आपके जो जायगोट होते हैं, ठीक है, जायगोट में जब जैसे एक गैमीट, जब दोनों गैमीट मिलते हैं, मेल और फीमेल गैमीट मिलते हैं, तो उनको फ्यूज़न बोलते हैं, तब जायगोट बनता है हमारा। समझ के हो गया ये आप लोग, ठीक है। फोर्थ देखिए, फोर्थ क्वेश्चन है आपका, फोर्थ बोल रहे हैं which is use to treat indigestion. इनमें से कौन सा है जो इनडाइजेशन को ट्रीट करता है? इसका मीन समझ लो आप। इनडाइजेशन का मतलब होता है जैसे कोई भी आप चीज़ स्पाइसी फूड खा लेते हो, जब आप ज़्यादा जो ज़्यादा मिर्च वाला फूड होता है तो आपको खाना पचना पचता नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि पेट आपका भरा भरा सा है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं हम इनडाइजेशन। अब देखो आपका जो इसमें ऑप्शंस हैं, एन एस एंटासिड हो जाएगा, एंटीसेप्टिक हो जाएगा, एनाल्जेसिक हो जाएगा, एंटीबॉडीज़ हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन तो आपको पता होना चाहिए, वैसे बहुत ही ईजी ऑप्शन है इसका, तो हो जाएगा एंटासिड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव, बोल रहे हैं what does are catalyst do. Five का देखो, फाइव का क्या ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, देखिए आपका ऑप्शन सही हो जाएगा फाइव का इसमें सी, ठीक है। स्पीड्स अप केमिकल रिएक्शंस, बाहर बहुत बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा। अब आपका सिक्स क्वेश्चन बोल रहा है आपसे वाई मेटल्स कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, ऐसा क्यों होता है कि मेटल ही कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, ये बताना है आपको। तो इसका ऑप्शन है because of low melting point, because of high tensile strength, या फिर because of free electrons, because of high atomic density. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, because of free electrons की वजह से जो मेटल होते हैं वो कंडक्ट कर पाते हैं किसको, इलेक्ट्रिसिटी को। ओके, कंडक्शन का मतलब होता है कि प्रवाह, बिजली का प्रवाह हो पाता है उसमें। जैसे मेटल्स का मतलब आप कोई भी लोहे की चीज़ ले लो और बिजली के आ, बोर्ड में आप लगा दो उसे, जहाँ बिजली आपको आ रही हो तो आपकी दुनिया के सारे सुख प्रतीत हो जाएंगे उस टाइम पे, ठीक है। <laughs> तो ये होता है, ठीक है, कंडक्शन का मतलब। अब देखो आपका सेवेंथ क्वेश्चन बोल रहे हैं आपसे कि on a clean glass plate a drop of water हम डालते हैं, spread to form a thin layer, whereas a drop of mercury remains almost spherical because. जब हम प्लेन ग्लास पे एक ड्रॉप ऑफ वाटर डालते हैं तो वो स्प्रेड हो जाती है पूरे प्लेन ग्लास पे, ठीक है, मतलब जो बूंद होती है पानी की वो स्प्रेड हो जाती है। अगर हम वहीं पे मरकरी डालते हैं तो वो एक स्फेरिकल शेप बना लेती है, वो स्प्रेड नहीं होती वाटर पे। क्यों नहीं होती है बताना है आपको। तो मरकरी इज़ अ मेटल, ठीक है। Density of mercury is greater than that of water, density water की वाटर से ज़्यादा होती है मरकरी की। Cohesion of mercury is greater than the adhesion of glass, या फिर cohesion of water is greater than the adhesion of glass. तो आपका इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, कि आपका जो कोहेशन होता है मरकरी का वो ग्रेटर देन होता है एडहेशन ऑफ ग्लास से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एट्थ, एट्थ क्वेश्चन बोल रहे हैं आपसे, ये आपका एट्थ क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि जो ओ एच होता है, ओ एच बॉन्ड बनता है किसमें, C H three O H में। अब C H three O H क्या है, एक बात बता रही हूँ मैं कुछ एक्स्ट्रा आपको लोगों को। जो सी एच थ्री ओ एच होता है वो होता है मिथाइल अल्कोहल, ये तो पता होगा आपको, ओ हॉल, ठीक है।
अब ये क्या है, एक और बात बता दूँ मैं आपको, इसका आपको मैंने साइंटिफिक नेम बता दिया, मतलब आई यू पी ए सी नेम बता दिया। उसके बाद में देखो अब इसका जो, जो कॉमन नेम है ये कॉमन नेम हो गया। अब इसमें बताती हूँ एक और चीज़ है इसमें, ये पॉइजनस होता है। सबसे पहले पॉइजनस होता है, जो एथिल अल्कोहल बनाते हैं ना लोग बाग, एथिल अल्कोहल वो अल्कोहल है एक्चुअल में, उसे तो लोग पीते हैं, लेकिन उसकी जगह पे कभी कभी लोग बाहर बनाते हैं, जो घर पे गाँव में बनाते हैं, तो वो कभी कभी एथिल अल्कोहल की जगह पे मेथिल अल्कोहल बन जाता है और लोग पी लेते हैं और सो जाते हैं आराम से, और फिर ज़िंदगी भर ही सो जाते, सोए रहते हैं, फिर उठते भी नहीं हैं वापस, ठीक है। तो ये पॉइजनस होता है। एक और बात, दो बात मैंने आपको बता दी है। तो इसमें पूछ रहे हैं इनमें जो बॉन्ड बनता है ओ एच के बीच में, जो हाइड्रोक्लोरिक जो आपका वो है ओ एच जो आपका मॉलिक्यूल है, उन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है वो किस टाइप का होता है? पोलर कॉल्वेंट होता है, कोवलेंट होता है, आयोनिक होता है, नॉन पोलर कोवलेंट कोवलेंट होता है, आयोनिक होता है, कैटायोनिक होता है। तो इसका जो एट्थ ऑप्शन हो जाएगा, एट्थ का क्वेश्चन है आपका ए, ठीक है। इसका पोलर कोवलेंट होता है, कोवलेंट बॉन्ड बनता है इन दोनों के बीच में। अब देखिए nine, adding which substance gives blue colour of glasses. तो इनमें से कौन सा है, जब हम कौन से सब्सटेंस को ऐड करते हैं तो ग्लास का कलर ब्लू हो जाता है, तो वो होता है आपका cobalt oxide. Okay, next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ है आपका, ptyalin is a condensation polymer of ethylene glycol and which acid. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका D, okay, terephthalic acid. Next question देखिए इलेवन का बोल रहे हैं, the cohesion of the cohesion of hard water into soft water by boiling और adding calcium hydroxide is called. तो इसको क्या बोलते हैं, इसकी प्रोसेस होती है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम बेटा, click process. Okay, next, next है आपका व्हेन जो कैथोड रेज होती हैं strike a target of high atomic weight they give rise to. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्वेल्व का, वो हो जाएगा आपका एक्सरे, ठीक है, एक्सरेज होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन आपका, जो बायो फर्टिलाइजर्स होते हैं कन्वर्ट नाइट्रोजन टू, तो जो आपकी बायो फर्टिलाइजर्स होते हैं, बायो फर्टिलाइजर्स कौन से होते हैं, जैव उर्वरक हिंदी में बोलेंगे इनको। तो ये होते हैं आपके कन्वर्टर होते हैं, मतलब जैव का मतलब जीव का इस्तेमाल कर रहे होते हैं उस चीज़ में। तो इनमें क्या होगा, ये किस में कन्वर्ट करते हैं नाइट्रोजन को, ये कन्वर्ट करते हैं आपके अमोनिया में। ओके, अमोनिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टीन बोल रहे हैं, which drug is use to anti inflammatory. इनमें से कौन सा ड्रग है जो एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, यूज़ किया जाता है एंटी इन्फ्लामेटरी के लिए, तो आपका डी उसमें ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रीडनोसोन जो भी है। फिफ्टीन देखिए, in the periodic table of elements on moving from left to right across a period when happen to atomic radius क्या होता है, जब लेफ्ट टू राइट जाते हैं, मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं पीरियड की, ठीक है, हम पीरियड की बात कर रहे हैं, लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो क्या होता है, डिक्रीज होता है आपका एटॉमिक रेडियाई या फिर बढ़ता है, तो ये सभी को पता होना चाहिए कि आपका डिक्रीज होता है एटॉमिक रेडियाई, ठीक है। जो टॉप टू बॉटम जाते हैं तो इंक्रीज होता है एटॉमिक रेडियाई, और जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं पीरियड में तो हमारा डिक्रीज होता है। और टॉप टू बॉटम किस में आ रहे हैं हम, ग्रुप में आ रहे हैं, है ना, तो ग्रुप में क्या होता है आपका, इंक्रीज होता है। नेक्स्ट आपका Biology हो गया। Biology में बोल रहा था terminal part of a carpel in a flower which may to stick is, तो जो टर्मिनल पार्ट होता है वो किससे होता है, स्टिग्मा से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इससे सब पता होगा इनके बारे में। सेकंड देखिए, the rhythmic contraction of lining of muscles of a canal to push the food along the gut is called, तो इसको पेरिस्टाल्सिस बोलते हैं, ठीक है, पेरिस्टाल्सिस बोलते हैं। मतलब इसका मतलब मैं आपको बता दे रही हूँ जल्दी से, जैसे कि आपका जब फूड हम खा रहे होते हैं खाने को, तो एक मूवमेंट होता है, जैसे खाने को नीचे ले जाने वाला, जैसे खाने से खा लिया हमने, फिर आपका ओसोफेगस होता है, जैसे ये क्या है आपका, देखिए बना दे रही हूँ मैं आपके लिए, थोड़ा सा लंबा हो जाए तो प्लीज़ don't mind मत करना। ये नाक है अंकल जी की, ये फेस है, मुँह मतलब समझ लो, ये इनकी दाढ़ी है, ऐसे समझ लो। ये आपका ओसोफेगस चला गया अंदर। जब हम खाना खा रहे होते हैं तो ये ओसोफेगस में जा रहा है हमारा, ओसोफेगस में जाता है, फिर उसके बाद में गट में जाता है। तो जो ओसोफेगस से जो खाना आ रहा होता है उसमें भी मूवमेंट हो रहा होता है नीचे खसकाने का, खाने को नीचे जो आपका बोलस होता है उसको खसकाने का नीचे एक आ, मसल्स का मूवमेंट होता है। तो उसी मूवमेंट को हम पेरिस्टालसिस मूवमेंट बोलते हैं, ओके, जिससे कि खाना हमारा ओसोफेगस से स्टमक, स्टमक में पहुंच जाता है या फिर गट में पहुंच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड बोल रहे हैं, which is the muscular tissue multi nucleated, इनमें से कौन सा है जो मस्कुलर टिश्यू है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। तो मस्कुलर टिश्यू सभी को पता होगा कौन से कौन से होते हैं, स्मूथ मसल होते हैं, स्केलेटल मसल होती हैं और आपकी कार्डियक मसल होती हैं। जो मल्टी न्यूक्लिएटेड होती हैं वो कौन सी होती हैं, पता है आपको या नहीं पता है? जल्दी से बताओ आपकी कितनी होती हैं। स्केलेटल मसल जो होती हैं आपकी वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होती हैं, मतलब उनमें मल्टीपल न्यूक्लियाई पाए जाते हैं उनकी मसल्स में, ठीक है, उन मसल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the voluntary muscle are also called, जो वॉलेंट्री मसल होती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? तो जो वॉलेंट्री मसल होती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम इस स्केलेटल मसल बोलते हैं। इनवॉलेंट्री आपकी कौन सी कौन सी, कार्डियक मसल, हम हार्ट को अपने आप से वॉलेंट नहीं करा सकते, वो इनवॉलेंट्री हैं। स्मूथ मसल हैं, जो पेट की मसल है हमारी, खाना पचने का काम कर रही हैं या फिर खाने का मूवमेंट जो हो रहा है नीचे ऊपर से नीचे जा रहा है, तो वो भी आपका स्मूथ मसल होता है। क्यों? क्योंकि हम अपने आप उन मसल्स को नहीं चलाते, वो ऑटोमेटिकली चलती हैं ना। तो वॉलेंट्री वो होती हैं जो हम ऐच्छिक होती हैं, अपने हाथ से चला जाते हैं। स्केलेटल मसल कहाँ पाई जाती हैं आपकी? स्केलेटल मसल पाई जाती हैं आपकी शोल्डर्स में, ठीक है, जैसे हम दिखाते हैं बाइसेप्स ट्राइसेप्स अपने, तो वो स्केलेटल मसल होती हैं, उन वो वॉलेंट्री होती हैं। स्मूथ मसल और कार्डियक मसल आपकी इनवॉलेंट्री होती हैं, आपको याद रखना है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्थ बोल रहे हैं, which enzyme is present in all members of the animal kingdom except protozoa. Okay, इनमें से बताना है आपको इस क्वेश्चन में कि कौन सा एंजाइम है जो all members of animal kingdom में प्रेजेंट होता है लेकिन प्रोटोजोआ में प्रेजेंट नहीं होता। तो आप क्या बताएंगे?
क्या ऑप्शन हो जाएगा इसका? डी ऑप्शन हो जाएगा। जो एमाइलेज आपका एंजाइम होता है वो प्रोटोजोआ में प्रेजेंट नहीं होता है, बाकी सभी एनिमल किंगडम में, एनिमल किंगडम के जो मेंबर्स हैं उनमें प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट देखिए, लेप्टोस्पायरोसिस इज डिजीज कॉज्ड बाय, भाई ये तो मुझे भी नहीं पता लेप्टोस्पायरोसिस होता क्या है, ये तो मैंने भी पहली बार पढ़ा है यार, आउट ऑफ एनसीईआरटी चला गया ये क्वेश्चन तो। चलो कोई ना, फिर भी हम इसका जो ऑप्शन है वो लगा दे रहे हैं डी, और थोड़ा सा इसको पढ़ ले रहे हैं हम गूगल से। ओके, क्या है ये? तो मैंने लेप्टोस्पायरोसिस मैंने डाल दिया है, इसको ऑल्सो नोन एज भी आप देख सकते हो, also known as Weil disease भी बोलते हैं इसको, ठीक है। Weil disease, W E I L और डिजीज़। इसके बारे में क्या दे रखा है, ये सब बैक्टीरियल डिजीज़। सबसे पहले मैंने ऑप्शन लगा लिया कि ये बैक्टीरियल डिजीज़ है, एक याद रखना है ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, और इसका नेम दूसरा भी है जिसे वेल डिजीज़ भी बोलते हैं। Spread through the urine of infected animal, जो इन्फेक्टेड एनिमल होते हैं जैसे जिन्हें ऑलरेडी लेप्टोस्पायरोसिस होता है तो उनसे हमें ये फैल जाता है। Next, human can get leptospirosis through direct contact to the urine of from infected animals और थ्रू वाटर, सॉइल और फूड कंटेमिनेटेड जो फूड होते हैं, सॉइल होती है, वाटर होता है, उससे फैल सकता है। विथ देयर यूरिन से भी फैल सकता है। And it most common in warm climate, जो वार्म क्लाइमेट होते हैं जैसे अपना यूपी हो गया, उसमें ज़्यादा, सबसे ज़्यादा वार्म क्लाइमेट रहता है अधिकतर, जैसे गर्मियाँ ज़्यादा रहती हैं, सर्दियाँ कम रहती हैं, तो उसमें ज़्यादा फैलता है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। चलिए पता चल गया ना लेप्टोस्पायरोसिस है क्या एक्चुअल में, यस मैम पता चल गया हमें। तो चलो इसका हमने बता दिया है कि ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, इसको ऑल्सो नोन एज क्या बोलते हैं हम, ऑल्सो नोन एज बोलते हैं इसको, also known as Weil disease, Weil's disease. अब ये कोई साइंटिस्ट ज़रूर होंगे, साइंटिस्ट ही होंगे, उनके नाम पे है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवन बोल रहे हैं, which substance is predominantly found in urine. इनमें से कौन सा बताना है, कौन सा, अ, सब्सटेंस है जो यूरिन में पाया जाता है, तो वो कौन सा पाया जाता है आपका वी ऑप्शन, कैरेट कैटेनाइन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका है एट, बोल रहे हैं आपसे कि the animal in which the body cavity is absent are known as, इनमें से कौन सा है जो जिसमें बॉडी कैविटी एब्सेंट होती है, तो वो कौन सा होता है बेटा, एसिलोमेट, डी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सारे आपके एनिमल किंगडम से हैं question. Based on the common features like presence of notochord and dorsal hollow neural system, animal like fishes, amphibians, reptiles, birds among with mammals are included in which phylum? Okay, तो फाइलम आपको इसमें से बताना है, ये भी आपका एनिमल किंगडम से है, तो आपका इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, कॉर्डेटा। आपको पता है फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स किसमें पाए जाते हैं, कॉर्डेटा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ आपसे बोल रहा है, animal like Annelida, Mollusca organ organs have associated to form functional system पाया जाता है, उनमें each system concern with specific physiological functions होते हैं। This pattern is called which system level to organisation. अच्छा, इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पूछा है इन्होंने, तो ये भी आपका एनिमल किंगडम से क्वेश्चन है, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा organ, organ system, organ level of organisation में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए eleventh, Which is example of mollusc phylum. अच्छा, मोलस्क फाइलम में कौन सा एग्जाम्पल होगा मोलस्क, मोलस्का फाइलम का? तो इसमें जो एग्जाम्पल होगा लोकस्ट, बटरफ्लाई, स्कॉर्पियन, ऑक्टोपस, नहीं, ये नहीं होगा। इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बेटा आपका ऑक्टोपस। ऑक्टोपस आपका मोलस्का में आता है, मोलस्का फाइलम में आप देख सकते हैं, आप एनसीईआरटी ओपन करना और मोलस्का में एग्जाम्पल देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्लांट एनाटॉमी से, I think. In roots the protoxylem lies towards periphery and metaxylem lies towards the centre, such arrangement of peri primary xylem is called. अच्छा ठीक है, जो प्रोटोजाइलम होता है वो टुवर्ड्स पेरीफेरी में जाता है, ठीक है, मेटाजाइलम टुवर्ड्स जाता है सेंटर में। तो ये रूट और स्टेम दोनों के फंक्शन होते हैं, तो इनमें इन रूट्स में बात कर रहा है ऑलरेडी उन्होंने। तो such arrangement of primary xylem is called, तो प्राइमरी जाइलम कौन सा होता है ये बताना है आपको, तो रूट्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा एक्सार्क टाइप हो जाएगा इसका, ठीक है। एक्सार्क में जो रूट होती है उसमें प्रोटोजाइलम लाइज होता है टुवर्ड्स पेरीफेरी और मेटाजाइलम टुवर्ड्स होता है सेंटर। पेरीफेरी का मतलब होता है बाहर, जैसे आपने पढ़ा होगा जो आपका ये होता है, तो इसमें इसको हम क्या बोलते थे हिंदी में, परदी, परदी बोलते थे हिंदी में इसको, ठीक है, तो वही पेरीफेरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन बोल रहे हैं alveoli is related to which system of human body. तो आपको बताना है इसमें से एल्वियोलाई कहाँ पाई जाती हैं, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में पाई जाती हैं एल्वियोलाई आपकी, ठीक है। वैसे एल्वियोलाई तो आपकी जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसमें भी जो ब्रेस्ट फीडिंग होती है उसमें भी पाई जाती हैं, लेकिन वो चीज़ अलग है, ठीक है। तो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम पाया जाएगा अभी, क्योंकि एल्वियोलाई आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम में ही पाई जाती है, लंग्स में अंदर, ठीक है, जो गैसेस एक्सचेंज का काम करती हैं। फोर्टीन देखिए, what is the, uh, role of pneumatophore का रोल क्या है ये आपको बताना है। तो न्यूमेटोफोर का जो रोल होता है वो क्या होता है, protect plant from animal, get oxygen to respiration, support plant नहीं, आपका जिसमें ऑप्शन हो जाएगा गेट ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन। तो इसमें जो आपका ये कहाँ मिलेगा, ये आपको मिलेगा morphology of flowering plant, flowering plant chapter में मिलेगा ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, last but not the least, plant tissues are of how many types. तो प्लांट टिश्यूज किस टाइप की, कितने टाइप के होते हैं वो आपको बताने हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका थ्री टाइप के आपके प्लांट टिश्यूज होते हैं। कौन से कौन से होते हैं ये पता है? वो आपके ये होते हैं बेटा, ये होते हैं डर्मल, ग्राउंड और वस्कुलर, ठीक है। ये आपके तीन टाइप के आपके प्लांट टिश्यूज होते हैं। ओके, बाय, टेक केयर। आपको कैसा लगा आ, ये सेशन प्रैक्टिस का तो मुझे ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो अच्छा बताना, ख़राब लगा तो ख़राब बताना, जेन्युइन देना जो कुछ देना है। और आपको हेल्प हुई है थोड़ी सी, न्यू हो आप तो आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हो और आपको हेल्प मिल रही है तो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको ज़बरदस्ती नहीं करूँगी कि आप इधर जुड़ो, ठीक है। आपका मन है तो जुड़ो, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको अगर अच्छा लगेगा तो जुड़ोगे आप। चलो फिर bye, take care, love you all.